Hi everyone, RAM academy पर आपका स्वागत है। आज हम मैथ का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेंगे, ठीक है? और इस टॉपिक से हर एक एग्जाम में क्वेश्चंस आते ही हैं, तो उसको बहुत अच्छे तरीके से हम पढ़ेंगे। तो वो टॉपिक है अपना संख्या पद्धति, ठीक है? इसको इंग्लिश में बोलते हैं Number System. तो देखिए इसमें क्या है, संख्याओं के बारे में बताया गया है पहले की संख्या क्या होती है, ठीक है, किस प्रकार से उनको हम व्यवस्थित करेंगे, किस प्रकार से उनको हम संख्याओं को प्रयोग करेंगे। तो चलिए हम इनके बारे में थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं, इसके बाद हम आगे मतलब क्वेश्चंस वगैरह हैं वो करेंगे, ठीक है। चलिए तो देखिए, तो संख्या क्या होती है, ठीक है, तो संख्या पद्धति है। तो सबसे पहले क्या होती है संख्या पद्धति, तो वो पढ़ लेते हैं। तो क्या है ये, किसी संख्या को लिखने और उनके नामांकन सुव्यवस्थित नियमों को संख्या पद्धति कहते हैं। क्या है, किसी संख्या को किस तरीके से लिखा जाए, ठीक है, और लिखने के बाद उसको किस तरीके से व्यवस्थित किया जाए, व्यवस्थित करने के नियमों को हम संख्या पद्धति कहते हैं, ठीक है। अब संख्याएं क्या होती हैं, ठीक है, संख्याएं क्या होती हैं, संख्याएं होती हैं हमारी जीरो से लेकर नौ तक जो अंक होते हैं वो हमारी संख्याएं कहलाती हैं, और इन्हीं से हम बार बार इनको वहाँ पे मतलब व्यवस्थित करके हम संख्याएं बनाते हैं, ठीक है, और लिखते हैं। अब देखिए संख्याओं के प्रकार रहते हैं, संख्याओं के प्रकार कितनी प्रकार की संख्याएं रहती हैं, ठीक है, इसमें ये बताया गया है। तो देखिए अब यहाँ पे टाइप्स ऑफ नंबर हैं। अब सबसे पहले आती है प्राकृतिक संख्या, ठीक है। प्राकृतिक संख्या होती है नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर क्या होती है, हम नेचुरल संख्याएं, प्राकृतिक संख्या वे संख्या होती हैं जिनसे हम वस्तुओं की गणना करते हैं, ठीक है, जिसे हम जो चीज़ों को गिनते हैं, ठीक है, प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। इसे कैपिटल एन से दर्शाते हैं, ठीक है, कैपिटल एन से इसको दर्शाते हैं। तो कैपिटल एन बराबर हो तो स्टार्ट होता है, जो प्राकृतिक संख्या कहाँ से स्टार्ट होती है, एक से लेकर डॉट डॉट अनंत तक जाती हैं, ठीक है, एक दो तीन, ये सब क्या है, प्राकृतिक संख्या हैं, तो हमें अनंत तक जाएंगी, ठीक है, तो ये प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं, ठीक है। और देखिए किसी इन संख्याओं को हम इसलिए भी पढ़ रहे हैं कि क्योंकि ये हमारे जैसे औसत हुआ और कई जगह हुआ, इनका डायरेक्ट उपयोग किया जाता है। अगर हमारे लिए इन संख्याओं के बारे में पता नहीं होगा तो हम वहाँ पे किसी भी चैप्टर में इनका उपयोग नहीं कर सकते, वो हमारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। इसलिए यहाँ पे इनकी इनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब इसके आगे है पूर्ण संख्याएं। पूर्ण संख्याएं वो इंग्लिश में कहते हैं होल नंबर। पूर्ण मतलब होता है जो पूरी संख्या हो, ठीक है, पूर्ण हो जाए। यदि प्राकृतिक संख्याओं में शून्य जोड़ दिया जाए तो वो संख्याएं पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। जैसे अभी प्राकृतिक संख्याओं में जीरो नहीं था, अगर इस, इन प्राकृतिक संख्याओं में ज़ीरो और जोड़ दिया जाए तो ये कौन सी बन जाती हैं? पूर्ण संख्या बन जाती है, होल नंबर बन जाती है, इसे डब्ल्यू से दर्शाते हैं, ठीक है। तो ज़ीरो से लेकर dot dot one two three, ठीक है, तो अनंत तक ये संख्या क्या है? पूर्ण संख्या कहलाती है, ठीक है। तो बस इसमें प्राकृतिक संख्या और पूर्ण संख्या में यही अंतर है, ठीक है। अब देखिए पूर्णांक संख्या क्या कहलाती हैं? पूर्णांक संख्या कहलाती हैं इंटीजर नंबर बोलते हैं इसे। यदि ऋणात्मक, धनात्मक और शून्य संख्या को मिला दिया जाए तो पूर्णांक संख्याएँ कहलाती हैं, ठीक है। कौन कौन सी? ऋणात्मक संख्याएँ पूरी और ज़ीरो और धनात्मक संख्या को मिला दिया जाए तो इंटीजर कहलाती हैं। तो देखिए इंटीजर को आई से दर्शाते हैं, तो जैसे माइनस वन से लेकर minus two, minus three, dot dot dot, ठीक है, इसमें क्या हो जाता है ये उसमें हो जाती हैं, ठीक है। और यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा यहाँ पे, और इसके बाद है प्लस वन प्लस टू से अनंत तक जाएँगे, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या है, पूर्णांक संख्या में दो टाइप की और संख्याएँ रहती हैं, क्या रहती हैं देखिए, धनात्मक संख्याएँ और धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक, ठीक है, पॉजिटिव इंटीजर होता है यहाँ प्लस वन से लेकर अनंत तक जाएगा, और ऋणात्मक पूर्णांक होती निगेटिव इंटीजर होता है माइनस वन से लेकर अनंत तक जाएँगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। इसके बाद आगे हैं देखिए क्या है, परिमेय संख्या, ठीक है। परिमेय संख्या होती है रेशनल नंबर, वे संख्याएँ जिन्हें पी बटे क्यू के रूप में लिखा जा सके, ठीक है, जहाँ पी और क्यू क्या है, पूर्णांक संख्याएँ हैं, ठीक है। लेकिन Q is not equals to zero, इसका मतलब है कि यहाँ पे क्यू ज़ीरो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? देखो पी और क्यू का मान, जैसे पी का मान दो है, यहाँ पे क्यू का मान तीन है, पी का मान पाँच है और क्यू का मान सात है, पी का मान माइनस चार है और क्यू का मान नौ है। लेकिन यहाँ पे क्यू यहाँ पे ज़ीरो क्यों नहीं हो सकता? अगर किसी भी संख्या में, जैसे किसी भी संख्या में ज़ीरो से भाग देंगे तो अनंत आएगा, क्योंकि अनंत अपरिभाषित है, इसलिए हम क्यू को यहाँ पे ज़ीरो नहीं ले सकते, क्योंकि पूर्णांक संख्याओं में ज़ीरो भी आता है, इसलिए यहाँ पे ज़ीरो को मना किया है लेने से, ठीक है। इस प्रकार से अपरिमेय संख्या क्या कहलाती है? अपरिमेय संख्या भी संख्या है, इरेशनल नंबर है, वे संख्या है जिन्हें पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता, नहीं लिखा जा सकता, या जिसे हम डेसिमल नंबर में लिखते हैं, ठीक है, मतलब पॉइंट में लिखते हैं। जैसे ठीक है कुछ भी है, जैसे two point one four one, ठीक है, वन फोर वन, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये हमारी क्या है, जैसे root two, root three, root five, ये सब हमारी क्या है, अपरिमेय संख्या है। इसके बाद है सम संख्या। सम संख्या क्या होती है? इवन नंबर वे संख्या होती हैं जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती हैं, ठीक है, सम संख्या कहलाती हैं। जैसे दो से भाग देने पर वे पूरी तरह कट जाती हैं, वो सम संख्या कहलाती हैं। विषम संख्या क्या कहलाती हैं? ऑड नंबर। वे संख्या जो दो से भाग विभाजित करने पर, ठीक है, विभाजित नहीं होती हैं, ठीक है, भाग नहीं जाता जिसमें दो से, विषम संख्या कहलाती हैं। जैसे एक तीन पाँच, ठीक है, ये हो जाए। अब सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, ये है, ठीक है, अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या क्या कहलाती हैं? वे संख्याएँ जो एक और स्वयं से विभाजित हो, ठीक है, किसी और, और किसी संख्या से विभाजित ना हो, अभाज्य संख्या कहलाती हैं। जैसे ये यहाँ पे है, दो। तो दो दो क्या है? एक अभाज्य संख्या है और ठीक है, तीन भी अभाज्य संख्या है। जैसे दो में हम मैंने भाग दिया, दो में एक से भाग चला जाएगा और दो से खुद से भाग चला जाएगा और किसी से भाग नहीं जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक एक एग्ज़ाम में कई बार पूछ लेते हैं कि ऐसी अभाज्य संख्या बताइए जो सम हो, ठीक है। तो दो ही एक ऐसी अभाज्य संख्या है पूरी अभाज्य संख्याओं में जो कि सम है, ठीक है। क्या है? सम है, ठीक है, और कोई सम संख्या अभाज्य संख्या नहीं है, ठीक है। तो ये इसको, ये दो है, ठीक है, दो है, तो दो एक अभाज्य संख्या है। इसके बाद तीन है, ठीक है, पाँच सात, ठीक है। अब नौ क्यों नहीं है? नौ में क्या है? नौ से भाग जा रहा है, ठीक है, नौ से जाएगा, फिर नौ से में वन से जाए चला जाएगा और नौ से तीन से भी चला जाएगा चला जाएगा। तो ये यहाँ पे क्या है, खुद से भाग जा रहा है इसमें और यहाँ पे तीन से भी जा रहा है, तो यहाँ पे बस इसमें क्या है, एक और खुद से भाग जाना चाहिए, तो वही अभाज्य संख्या कहलाती है, ठीक है जी, ध्यान रखना। तो चलिए यहाँ पे ये हो गया है हमारा, आगे चलते हैं। देखिए संख्याओं में नंबर्स हैं, जैसे मान लीजिए ए बी कोई नंबर है, ए बी मतलब होता है, ठीक है, ए बी मतलब मान लो यहाँ पे ए बी मैंने नंबर लिया है, मान लीजिए मैंने तेरह नंबर लिया, तो ए का मान हो जाएगा वन और बी का मान हो जाएगा, ठीक है, थ्री। तो ये भी कोई नंबर है। अब देखो किस प्रकार लिखते हैं जब हम इसको लिखते हैं, तो जैसे ये बी है जो इकाई अंक पर है, है कि नहीं, इकाई दहाई ऐसे पढ़ते हैं सैकड़ा, तो बी है जो इकाई अंक पे है, तो बी क्या है इकाई अंक पे, तो हम क्या करेंगे इसमें एक से गुणा करेंगे। इकाई अंक में क्या क्या गुणा करते हैं हम, तो एक से गुणा करेंगे, तो बी इंटू बी का एक से गुणा करेंगे तो बी ही आ जाएगा, ठीक है, प्लस इसके बाद बी और ए कहाँ पे है, दहाई अंक पे है, ठीक है, दहाई है तो यहाँ पे ए में क्या दस से गुणा करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा दस ए हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा दस ए प्लस बी हो जाएगा। अगर ये उल्टा लगा होता है जैसे बी ए, तो ये क्या है इकाई अंक पे, तो इसमें एक का गुणा करेंगे, ठीक है, और ये बी क्या है दहाई अंक पर है तो इसमें दस का गुणा करेंगे, तो ये है हो जाएगा टेन बी, ठीक है, दस बी प्लस ए हो जाएगा। तो इस प्रकार से लिख सकते हैं। जातीय मान, ठीक है, जातीय मान को कहते हैं लोकल वैल्यू, ठीक है। जातीय मान कैसे निकालते हैं, किसी संख्या का जातीय मान क्या होता है, तो ट्रिक मैंने यहाँ पे बनाई है कि किसी संख्या की जात वही रहती है। जैसे कोई भी आदमी है, कोई भी एक एक जगह से दूसरी जगह जाता है आदमी, तो उसकी जात क्या है, जो मतलब जो कास्ट है वो बदलती नहीं है, ठीक है। इसी प्रकार ये नंबर में है तो उसका जातीय मान जब भी पूछा जाए तो जो जिस स्थान पर रहता है उसका जातीय मान वही रहता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये संख्या दी है, तब तीन का जातीय मान बताइए, ठीक है, तो तीन कहाँ पे इकाई दहाई सैकड़ा हजार पे है कि नहीं, तो तीन का जातीय मान, तीन का मान, तो तीन का जातीय मान तीन ही रहेगा, ठीक है, क्या रहेगा, तीन का मान जातीय मान तीन ही रहेगा, मैं क्योंकि जो संख्या रहती है वो ही रहती है, मतलब बदलती नहीं है। अब पाँच का जातीय मान पूछ ले तो पाँच का पाँच ही रहेगा, ठीक है, तो जातीय मान का ये मान मतलब रहता है, ठीक है। अब अब बोले कि वो स्थानीय मान क्या है, चलिए, ठीक है, अब ये क्या है, स्थानीय मान। स्थानीय मान क्या होता है, प्लेस वैल्यू होती है, ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं प्लेस वैल्यू। जो संख्या जितने स्थान पर है उसी से गुणा करते हैं, ठीक है। जैसे 125 है तो पाँच के से इकाई, इकाई, ठीक है, इकाई अंक पर है, इकाई स्थान पर है, ठीक है, तो यहाँ पे एक से गुणा करेंगे तो पाँच, पाँच, पाँच का एक में गुणा किया तो पाँच हो गया, ठीक है। दो किसमें दहाई पे है तो दो में दस का गुणा करेंगे तो यहाँ पे दो में दस का किया तो ये बीस हो गया। और एक क्या है, सैकड़ा पर है तो सौ का गुणा करेंगे तो ये सौ हो गया, तो यहाँ पे सौ प्लस एक सौ बीस, ठीक है, सौ प्लस बीस प्लस पच्चीस तो एक सौ पच्चीस इस प्रकार से हो जाएगा। तो देखिए, अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, इसका स्थानीय मान निकालना है। जैसे यहाँ पर सात दो पाँच, ठीक है, चार ये दिया है तो सात का स्थानीय मान क्या होगा, ठीक है, तो सात कौन से स्थान पर है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, हजार पे है ना, तो सात में एक हजार का गुणा हो जाएगा, ठीक है, सात में एक हजार का गुणा हो जाएगा तो जी सात हजार हो जाएगी, ठीक है, क्या हो जाएगी, सात हजार हो जाएगी। अब देखिए दो का स्थानीय मान पूछ रहा है तो इकाई दहाई सैकड़ा, दो किसमें सैकड़ा पर है तो यहाँ पे सौ का गुणा हो जाएगा तो यहाँ पे दो सौ हो जाएगा, ठीक है, डायरेक्ट दो सौ हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन आता है इसमें एग्जाम में क्या पूछा जाता है, देखिए देखिए पाँच नौ, ठीक है, ये संख्या दी है, मैं सात के स्थानीय व जातीय मान में कितना अंतर है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए सात कौन से, देखो तो सबसे पहले क्या निकालेंगे अपन, तो जातीय मान क्या हो जाएगा सात का, सात, सात का जातीय मान, ठीक है, जातीय मान हो जाएगा सात, जो रहता है, ठीक है, वो ही हो जाता है, ठीक है, सात का सात ही रहेगा। और सात का स्थानीय मान क्या हो जाएगा, स्थानीय मान हो जाएगा अपना, देखिए कौन से स्थान पर है, ठीक है, स्थानीय मतलब स्थान का गुणा हो जाएगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, तो यहाँ पे ठीक है हजार भी स्थान पे तो ये सात हजार, एक हजार का गुणा हो जाएगा तो सात हजार हो जाएगा। अब इनका अंतर पूछ रहा है, ठीक है, अंतर पूछ रहा है तो यहाँ पे देखिए अंतर क्या हो जाएगा इन दोनों का अंतर, ठीक है, अंतर हो जाएगा कितना हो जाएगा, सात हजार में से सात चले जाएंगे तो कितना बचेगा, छः हजार नौ सौ तिरानवे, ठीक है, जिसका अंतर हो जाएगा। तो ये यहाँ पे आंसर हो गया, ठीक है। इस प्रकार से हम ये निकाल सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को शेयर भी करें। Thank you.